हेलो बच्चों, तो आज आ गए हैं class 10 ICSE बोर्ड का एक बहुत ही फेमस, जो ऑलमोस्ट सारे स्कूल्स में, सारे ICSE स्कूल्स में यूज किया जाता है, that is Selina. Okay, publisher का नाम बोल रहा हूँ, सेलिना। ओके, तो, अ, उसका जो न्यूमेरिकल्स है वो हम लोग स्टार्ट करेंगे सॉल्व करना। ओके, तो आज हम लोग पहला चैप्टर करेंगे। पहला चैप्टर है फोर्स, और फोर्स का जो पहला टॉपिक है that is moment of force and equilibrium. Okay, तो चलो स्टार्ट करते हैं। जो ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर शुरू करने से पहले ही मैं एक चीज तुम लोगों को बता देता हूं। हर चैप्टर का एक या एक से ज्यादा फॉर्मूलाज रहता है, इजंट it? तो एक बार फॉर्मूलाज अगर दिमाग में रख दो तो चैप्टर्स करना और भी आसान होता है, मतलब न्यूमेरिकल्स करना और भी आसान होता है। तो इस चैप्टर का, फोर्स का ये जो चैप्टर है moment of force and equilibrium, ऐसा चैप्टर है। ओके, तो न्यूमेरिकल स्टार्ट करने से पहले इस चैप्टर का जो वन एंड ओनली फॉर्मूला है जो सबसे ज्यादा जरूरी होगा, that is moment of force, moment of force is equal to force into perpendicular distance. ये चीज हमें याद रखना पड़ेगा। Okay, moment of force is force into perpendicular distance. तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना न्यूमेरिकल। पहला न्यूमेरिकल है क्वेश्चन नंबर 1। यहां पर क्या कहा जा रहा है कि the moment of a force of 20 newton, तो फोर्स कितना है 20 newton, about a fixed point O is 10 newton metre. तो moment of force को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं torque tau, tau is equal to force into perpendicular distance, F into D, ये है short form, mathematical form. Okay, तो टॉर्क यहां पर कितना है 10 newton metre. Calculate the distance of the point O from the line of action of the force. मतलब हमें निकालना क्या है, डी। तो बच्चों एक चीज मैं बता देता हूं, जब भी तुम कोई भी क्वेश्चन करोगे, कोई भी न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करोगे, तो वहां पे पढ़ो और पढ़ते पढ़ते जहां पे भी तुम्हें डेटा मिल रहा है वो डेटा लिख लो ऐसे, और जो डेटा निकालने के लिए बोला जा रहा है वो भी निकाल लो। और उसके बाद क्या चाहिए, सिर्फ फॉर्मूला। ओके, फॉर्मूला याद रखना है। तो हमें पता है tau is equal to F into D, तो D will be equal to tau by F. अब वैल्यूज बिठा देते हैं, फिजिक्स तो सिर्फ इतना तक था, इसके बाद तो सिंपल कैलकुलेशन। तो torque is 10 divided by F is 20, तो it will be 1/2 या 0.5 मीटर। ओके, और बच्चों ऑब्वियसली याद रखना, यूनिट अगर ना बिठा रहे हो तुम, अगर यूनिट नहीं दे रहे हो ना, तो आंसर में मार्क्स कट सकते हैं। जब, अ, एग्जाम में तुम वो न्यूमेरिकल्स कर रहे हो तो ऑब्वियसली लास्ट में यूनिट बिठाना मस्ट है। ओके बच्चों, तो चलो आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहा जा रहा है कि a nut is opened by a wrench of length 25 centimetre. Okay, तो लेंथ क्या है? 25 सेंटीमीटर। अब देखो बच्चों 25 सेंटीमीटर है ना, अभी के अभी इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो। ओके बच्चों, तो 0.25 metre. If the least force required is 10 newton, least force required is 10 newton, तो मिनिमम जो फोर्स है that is 10 newton force है। Find the moment of force needed to turn the nut. Okay, तो moment of force torque tau कितना होगा वो हमें निकालना पड़ेगा। तो फॉर्मूला क्या है बच्चों, tau is equal to F into D. अब देखो लीस्ट फोर्स कब हमें लगाना है, जब हम लोग सबसे ज्यादा अमाउंट पे डिस्टेंस यूज कर रहे हैं। परपेंडिकुलर डिस्टेंस जब मैक्स होगा तब फोर्स मिनिमम होगा, तो इसीलिए टोटल रेंज जो है उसका एकदम एंड में पकड़ के हम लोग फोर्स देंगे, इजंट it. तो tau is equal to F into D. तो यहां पर एफ का वैल्यू है 10, डी का वैल्यू है 0.25, तो it will be 2.5 this much newton metre. This is the answer. Am I clear बच्चों, समझ में आया? तो बच्चों अभी हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या कहा जा रहा है, तो यहां पर एक डायग्राम भी दे दिया गया है। तो सबसे पहले मैं डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूं। ओके, तो देखो बच्चों क्वेश्चन क्या है, a wheel of diameter 2 metre, तो डायमीटर कितना है व्हील का, it is 2 metre, is shown in figure with axle at O, मतलब ओ के रिस्पेक्ट में ये घूमेगा। Okay, a force F is equal to 2 newton is applied at B, मतलब यहां पर इस B पॉइंट में 2 न्यूटन फोर्स एक्ट हो रहा है। Okay, in the direction shown in the figure, मतलब ये जो एरो है मतलब इस डायरेक्शन में, राइट साइड में। Calculate the moment of force about the centre O. Okay, मतलब अगर तुम यहां पर फोर्स अप्लाई कर रहे हो तो O पॉइंट के रेस्पेक्ट में जो moment of force होगा वो कितना होगा, ये हमें सबसे पहले निकालना है। ओके बच्चों, तो देखो tau is equal to F into D, isn't it. Force कितना है यहां पर 2 न्यूटन, और अपना परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, देखो फोर्स यहां पर अप्लाई किया जा रहा है, ये है point of application of force. अब एक्सेल से point of application of force तक जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हम लोग यहां पर लेंगे, इजंट इट। अब देखो डायमीटर कितना है, 2 मीटर, तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा that will be 1 metre, isn't it. तो ये हो गया 1 मीटर, तो 2 इंटू 1 मतलब 2 newton metre, that is the torque. Okay बच्चों, समझ में आया? नेक्स्ट क्या पूछा जा रहा है बच्चों, the moment of force about the point A, मतलब इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में हमें moment of force निकालना है। तो देखो अगर इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में moment of force निकाले तो F इंटू डी, फोर्स तो वही 2 न्यूटन है। अब इस point of application of force से अगर हम लोग ये पॉइंट पकड़े तो इस पॉइंट से यहां तक का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा that will be 2 metre, isn't it. So it will be 4 newton metre. Am I clear? समझ में आया? So these two are the answers. Okay, okay, आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में फिर से एक डायग्राम दे दिया गया है, तो सबसे पहले वो डायग्राम ही ड्रॉ कर लेते हैं, क्योंकि diagram speaks 1000 words, okay no, मतलब डायग्राम ड्रॉ करने से भी बहुत कुछ समझ में आ जाता है कभी-कभी। तो देखो यहां पर ये एक रॉड है, ये है point A, this is point B, ये फलक्रम है O, this is 2 metre, this side will be 4 metre. यहां पर एक फोर्स है F1 which is equal to 5 newton, और यहां पर एक फोर्स है F2 which is equal to 3 newton. Okay बच्चों, तो ये है डायग्राम। यहां पर न्यूमेरिकल में क्या बोला जा रहा है, The diagram shows two forces F1 is equal to 5 Newton, F2 is equal to 3 Newton acting at a point A and B respectively of a rod pivoted at point O. So it's pivoted or pivoted, whatever you say, okay, at point O. So about point O this rod can rotate, okay, such that OA is equal to 2 meter and OB is equal to 4 meter, 2 meter और 4 meter. तो देखो बच्चों, अगर मैं सिर्फ ये डायग्राम ड्रॉ करके भी तुम लोगों को समझा देता तब भी समझ में आ जाता, इजंट इट। मतलब मैं जो कह रहा था ना कि न्यूमेरिकल में जितना कहा जाता है, कभी-कभी जो डायग्राम है वही वो पूरा बोल देता है, ओके, मतलब अलग से न्यूमेरिकल पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ता। तो देखो पूछा क्या जा रहा है, क्या निकालना है, the moment of force F1 about O। तो सबसे पहले हमें ओ पॉइंट के रिस्पेक्ट में moment of force निकालना है। ओके, moment of force किस फोर्स का? F1 फोर्स का। तो देखो F1 फोर्स कितना है? 5 न्यूटन। तो टॉर्क अगर मैं टाउ 1 पकड़ूं तो tau 1 is equal to force into distance. तो यहां पर F1 होगा तो 5 न्यूटन एंड डिस्टेंस देखो यहां से यहां तक का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है that is 2 metre, so it will be 10 newton metre. Am I clear बच्चों, समझ में आया? आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, ऑब्वियसली, uh, नेक्स्ट क्या पूछा जा रहा है, the moment of force F2 about O. तो same tau 2 is equal to F2 मतलब 3 न्यूटन अबाउट ओ। तो देखो यहां से यहां तक का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है that is 4 metre, so tau 2 is equal to 12 newton metre. Am I clear बच्चों, समझ में आया? सिंपल सा चीज है। अब देखो total moment of the two forces about O. अब यहां पर एक चीज बताना भी जरूरी है। देखो moment of force actually it is a vector quantity. तो देखो जब भी हम तुम जब भी हम कोई वेक्टर क्वांटिटी निकाल रहे हैं तो उसका डायरेक्शन बोलना भी जरूरी होता है। तो यहां पर इन दोनों जगह पर हम लोग डायरेक्शन भी बता देते हैं, तो ये अच्छे से समझना पड़ेगा बच्चों। देखो पहले इसका डायरेक्शन देखेंगे, उसके बाद इसका डायरेक्शन। देखो ये अगर रॉड है, ये ओ है फलक्रम, इजंट इट। अब देखो ये जो F1 फोर्स है, F1 is equal to 5 newton जो फोर्स है वो नीचे की तरफ है, डाउनवर्ड। तो यहां पर अगर फलक्रम है तो ये जब वाला जो पॉइंट हुआ ना, ये वाला जो पॉइंट वो स्टैटिक हो गया। अब यहां पर अगर तुम फोर्स दे रहे हो नीचे की तरफ तो ये कैसे मूव करेगा? anticlockwise मूव करेगा। एम आई क्लियर बच्चों? तो ड्यू टू दिस फोर्स ये एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऐसे मूव करेगा। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं दिस इज anticlockwise. तो ये हो गया अपना moment of force का डायरेक्शन। और वैसे ही अगर ये वाला पकड़े 12 न्यूटन मीटर, तो देखो ये ऐसे यहां पर फलक्रम है, F2 नीचे की तरफ एक्ट हो रहा है, तो देखो नीचे की तरफ अगर ये ऐसे एक्ट हुआ तो ये क्लॉकवाइज फोर्स, क्लॉकवाइज मोमेंट दे रहा है, इजंट इट, ऐसा। ओके, तो ये हो गया अपना clockwise moment. Am I clear? तो दोनों का ही डायरेक्शन हम लोगों ने बता दिया। आ जाते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन में, total moment of the two forces about O. अब देखो क्योंकि moment of force is a vector quantity, तो अगर हमें टोटल मोमेंट निकालना है तो हम इन दोनों मोमेंट को ऐड कर देंगे। अब देखो anticlockwise Physics में एक चीज याद रखना, एंटी क्लॉकवाइज को ना हम लोग हमेशा पॉजिटिव पकड़ते हैं, इट्स अ कन्वेंशन। ओके, उल्टा भी हो सकता था लेकिन अकॉर्डिंग टू द कन्वेंशन हम लोग एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव पकड़ते हैं एंड क्लॉकवाइज को नेगेटिव पकड़ते हैं। ओके, तो ये अगर पॉजिटिव टॉर्क या पॉजिटिव moment of force हुआ, ये अगर नेगेटिव moment of force हुआ, तो net torque Tau is equal to tau one plus tau two, isn't it? तो 10 और ये है 12, तो माइनस ट्वेल्व, तो क्योंकि ये क्लॉकवाइज है तो ये हो गया माइनस टू न्यूटन मीटर। तो हम लोग क्या कह सकते हैं कि नेट जो टॉर्क होगा दैट इज 2 न्यूटन मीटर, और माइनस साइन क्या शो करेगा? Clockwise moment, clockwise. Am I clear बच्चों, समझ में आया? तो बच्चों आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 5। यहां पर क्या कहा जा रहा है? Two forces each of magnitude 10 newton. और यहां पर भी लेट मी टेल यू एक डायग्राम दे दिया गया है, तो चलो सबसे पहले डायग्राम ही ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, तो यह है अपना डायग्राम, 10 न्यूटन फोर्स ऊपर की तरफ और यहां पे 10 न्यूटन फोर्स नीचे की तरफ। ये है पॉइंट ओ, ये टोटल है 4 metre. This is point A and this one is point B. Two forces each of magnitude 10 newton, यहां पर अकॉर्डिंग टू डायग्राम भी वही बोला जा रहा है, act vertically upward and downward, arrow से मैंने दिखा दिया है, respectively at the two ends A and B of uniform rod of length 4 meter, which is pivoted at its midpoint O as shown in figure. Midpoint मतलब यहां पर तो A से O तक का डिस्टेंस हो गया 2 मीटर, O से B तक का डिस्टेंस भी हो गया 2 मीटर। ओके, समझ में आया? Determine the magnitude of the resultant moment of force about the pivoted point O. Okay, so यहां पर इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में हमें नेट moment of force निकालना है। ओके बच्चों, तो देखो सबसे पहले देखना है कि ये जो दो फोर्स है, ये जो दो 10 न्यूटन वाला फोर्स है, ये दो फोर्स कैसा मोमेंट दे रहा है, मतलब मोमेंट का डायरेक्शन क्या है। तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज अकॉर्डिंगली हम लोग पॉजिटिव नेगेटिव पकड़ेंगे moment of force का डायरेक्शन। ओके, तो देखो फिर से मैं एग्जांपल दिखाता हूं तुम लोगों को। सोचो यही वो रॉड है और वो यहां पर क्लैम्प्ड है। ओके बच्चों, ऐसे यहां पर क्लैम्प्ड है। ओके, तो this is the pivoted point. अब 10 न्यूटन फोर्स मतलब ऊपर की तरफ, ऐसे ऊपर की तरफ फोर्स दिया जा रहा है। तो देखो कैसे मूव कर रहा है, बताओ कैसे मूव कर रहा है। देखो it's a clockwise direction, isn't it? Clockwise motion हो रहा है, तो ये ऐसे मूव कर रहा है, मतलब क्लॉकवाइज। और यहां पर ये जो है फोर्स, ये जो डाउनवर्ड फोर्स एक्ट हो रहा है, तो देखो डाउनवर्ड फोर्स अगर एक्ट होगा तो वो कैसा होगा, वो भी क्लॉकवाइज ही होगा। तो ये भी क्लॉकवाइज है, मतलब दोनों ही नेगेटिव होगा, इजंट इट? तो Total torque is equal to इस फोर्स का मोमेंट और इस फोर्स का मोमेंट, इजंट इट? तो 10 टोटल माइनस कर देते, माइनस 10 इंटू 2, फिर से minus 10 into 2, am I clear? तो ये हो गया माइनस ट्वेंटी, ये भी हो गया माइनस ट्वेंटी, तो torque is equal to minus forty newton metre. तो हम लोग आंसर ऐसे लिखेंगे कि 40 न्यूटन मीटर और माइनस साइन के लिए डायरेक्शन क्या हो जाएगा, क्लॉकवाइज। तो moment will be 40 newton metre in the clockwise direction. तो that is the net force. Am I clear बच्चों, समझ में आया? तो बच्चों आज का वीडियो मैंने यहीं तक रखा, ओके। तो आगे के वीडियो में हम लोग आगे का जो न्यूमेरिकल्स है वो करेंगे, ओके। तो आज के लिए यहीं तक ही। आई होप तुम लोगों को समझ में आया। Thank you.